पर यह बिल्कुल साफ हो गया है कि बिना JPC से इसका पूरा खुलासा नहीं हो सकता जो तथ्य हैं जो रिष्टे हैं अडानी के और मोधी सरकार के बीच में और जो एक मात्र लाबारती हैं मोधी सरकार के आर्थिक नीतियों के जो अडानी बिजनेस ग्रूप है उसके जो खुलासे हुए हैं उस पर JPC का गठन होना बहुत ज़रूरी है यह मांग हम पिछले छे मेने से कर रहे हैं नमस्कार मिनाजमिन खान और आप देख रहे हैं नमस्क lets कर भाईशकार करतावा दिखाई देगा विपक्ष ने पहले भी इस मुद्दे को लेकर यह कहा था कि मोधी सरकार जान बूच कर विशेश सत्र को ला रही है देश में कई ऐसे मुद्द हैं उस मुद्दों पर चर्चा नहीं हो रही है लेकिन केंद्र सरकार विशेश सत्र लाने के लिए यहाँ पर जद्दु जहद में जुटी हुई है और इस विशेश सत्र का मकसद यही है कि जनता की दिलों पर राज कर सकें कैसे जनता को गुमरहा कर सकें कैसे जनता के मुद्दों को हटाया जाए और तमाम उन मुद्दों को लाया जाए और उन बिल को पास करवाया जाए जो जनता विरोधी बिल बताए जाते हैं अब ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर चार एजेंडे मोधी सरकार की तरफ से पेश किये गए हैं इससे पहले यहाँ पर कॉंग्रेस सरकार बार-बार यह कहते हुए नजर आई है कि संसत के विशेश सत्र के शुरुआत का एजेंडा क्या है क्या मकसद है आपका लाने का क्योंकि आपको बता दें कि एमेरजंसी में ही यह संसत के विशेश सत्र को बुलाया जाता है इससे पहले जब GST लागू होना था उस वक्त यहाँ पर संसत की ये कारवाही चलती वे नजर आई थे विशेश सत्र के दोरान ठीक अब यहाँ पर 18 सितंबर को होगा यहाँ पर कई ऐसे विधेक लाए जा रहे हैं जो कहीं न कहीं किसी ऐसे मुद्दों से जुड़े हुए नहीं हैं कि यहाँ पर वो गलत हैं लेकि यहाँ पर लाने का मकसद क्या है इस बात को लेकर सवाल उटते वे नजर आ रहे हैं चुनाव आयोग को लेकर यहाँ पर एक बड़ा फैसला लेना इसको यह विदहक को भी लाया जा रहा है यहाँ पर कई ऐसे और विदहक को लाया जा रहा है जिस पर चर्चा होगी लेकिन विपक्ष ने सीधे तोर पर कह दिया है कि हम इसका सीधे तोर पर बहिश्कार करेंगे इस वहिश्कार को लेकर यहाँ पर सोनिया गांधी ने एक चिट्थी भी ली थी जो अजेंड़ा बताने की बात कही ज़ा रही थी इस पूरे मामले को लेकर यहाँ पर कॉंग्रिस की तरफ से जैराम रमेश और तमाम लोग क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं देखे ज़रा पर कुछ समझवाता हुआ था कुछ वाइदे किये गए थे MSP को लेकर खास तोर से कानूनी गैरेंटी MSP को देने की बातचीत हुई थी और किसान संगठनों के अलग-अलग मांगे भी थी उस पर क्या कारवाई हुई है उसकी मोजुदा सिती क्या है MSP पर MSP को लेकर लीगल गैरेंटी के मुद्दे पर सरकार के मन्शा क्या है इस पर चर्चा हो सोनिया जीन ने जिकर किया है तीसरी मांग जो हमारी है जो अडानी बिजनेस ग्रूप को से लेकर जो खुला से हुए हैं हमारे मीडिया में अंतर राश्ट्रे मीडिया में और रोज कुछ ना कुछ छपते रहता है इस पर जांच हो रही है एक विशेश्चमिती का गठन के आगया सुप्रीम कोट के द्वारा से भी की जांच हो रही है पर यह बिलकुल साफ हो गया है कि बिना जेबीसी से इसका पूरा खुलासा नहीं हो सकता जो तथ्य हैं जो रिष्टे हैं अडानी के और मोधी सरकार के बीच में और जो एक मात्र लाबार्ती हैं मोधी सरकार के आर्थिक नीतियों के जो अडानी बिजनेस ग्रूप है उसके जो खुलासे हुए है उस पर जेबीसी का गठन होना बहुत जरूरी है यह मांग हम पिशले च्छे मेने से कर रहे हैं साथ मेने से कर रहे हैं पर यह मांग हम फिर से दोरा रहे हैं और सोनिया जी ने इसको प्रधान मंत्री को भी अवगत कराया है, चौथा मुद्दा है, कास्ट सेंसस को लेकर, जातिये जन गर्णा को लेकर, जैसा कि आप जानते हैं, जब मैं ग्रामी द्विकास मंत्री था 2011 में, हमने प्रयास किया कि जातिये जन गर्णा हो, Social Economic Consensus हमने पूरा भी किया पर उसमें और काम करने की जरूरत थी हमारी सरकार चली गई 2014 में उसके बाद में उस जातिय जन्गन्ना के बारे में हमने कुछ सुना नहीं न केवल जातिय जन्गन्ना नहीं हुआ है पर जो 2021 में जन्गन्ना होने वाली थी और उस जन्गन्ना न होने के कारण हमारे देश में करीब 14 करोड लोग हैं जो खाद्य सुरक्षा कानून के लाबारती नहीं बन पाएं तो जन्गन्ना होना जरूरी है और खास विशेश तोर से जातिय जन्गन्ना होना जरूरी है क्योंकि जो सरकारी कारिक्रम है, वारे समाजिक न्याय के कारिक्रम है, समाजिक सशक्तिकरण के कारिक्रम है, नीतिया है, उसको और मजबूती देने के लिए ये जातिय गंचननना होना ज़रूरी है, अनिवार यह है, पांच्वा मुद्दा है, संगिय धांचा पर जो आक्रम गया था अलग-अलग राज्यों में राज्यपाल की भूमिका रोज हम उसके बारे में पढ़ने को मिलता है पर यह साफ हो गया है कि यह संगिय धांचा पर एक जान बूच कर एक प्लान रन नीतिके का वज़ा कारण है कि राज्यों को खास तोर से जो राज्य बीजेपी शास राज्य नहीं है उनके सामने मुसिबते खड़ा करना उनको परेशानी में डालना उनकी जो समवेदानिक हक है जो समवेदानिक अधिकार है उनको नहनत नह देना यह सब मोधी सरकार की रन नीति हैं और यह हम उठाना चाहते हैं इस पर बहस होने की जरूरत है और सोनिया ज इंटर स्टेट रिलेशन को लेकर सभी गई राज्यों में जो चिंता चिताई गई है कई मुख्यमंत्रुनियों भी कहा है इस पर चर्चा जरूर कराईए छटा मुद्दा है जो प्राकृतिक आपदाएं हैं खास थोर से हमने देखा है कुछ राज्यों में अत्यादिक बा कारण लाखों लोग विस्थापित हुए हैं नुकसान पहुंचा है और एक राज्य में अत्यादिक बाड हो रहा है दूसरे राज्य में महारास्ट्र जेसे राज्य में अत्यादिक सुखा हो रहा है तो यह अत्यादिक बाड और अत्यादिक सुखा यह प्राकृतिक में जिला सरकार, पंचायद, नगरपाली का, राज्य सरकारों की भूमिका तो है, पर सब से हैं भूमिकार किन्ज सरकार की होती है, राहत किन्ज सरकार से आता है, केलमेटी रिलीफ किन्ज सरकार के माधियम दिया जाता है, तो ये कई ही राज्यों ने बात उठाई हैं, और न राज्यों में जो प्राकृतिक आपदाएं से पीडित हैं या तो अत्यादिक बाड या या अत्यादिक सुखा तो इस पर हम समझते हैं कि वक्त आ गया है इसको संसद में चर्चा हो और सोन्या जी ने इसका भी जिकर किया है सात्वा मुद्ध चीन से लेकर है आप जानते हैं 19 जून 2020 को प्रधान मंत्री ने स्वयम चीन को एक ख्लीन चिट दे दिया था पर उसके बावजूद आज हमारे जमीन पर चीन बैठा हुआ है लडाक और अरुनाचल प्रदेश में हमारे सीमाओं पर गंबीर समस्याएं पैदा हुई है चुनोती है हमारे लिए विदेशनीती के लिए पर इस पर तीन साल से बहस नहीं हो पाई है एक शब्द नहीं बोला गया है हालांकि जो शब्द बोले गये हैं 19 जून 2020 को वो एक लिंचिट दिया गया है प्रधान मंत्री से और इसका इसकी कीमत हमें बारी तरीके से चुकाने पड़ी है पर इस पर बहस होना चाहिए और अगले रन नीती क्या एक सामोहिक संकल्प हम दिखाएं इसको लेकर सिर्फ आलोचना के लिए नहीं पर हम चाहते हैं एक सामोहिक संकल्प संसत की ओर से दुनिया के सामने रखा जाएं कि ये हमारे लिए सबसे बड़ी चुनोती है और इसका मुकाबला हम एक जूटोकर करेंगे आठवा मुद्दा जो सामप्रदाएक तनाव पैदा किये जा रहे हैं मिसाल के तोर से हर्याना जैसे राज्यों में ये चुनावी रण नीती तो है ही पर सामप्रदाएक तनाव कई राज्यों में प्रियास की जा रही है कभी-कभी जो संस्थाएं है बोला जाता है ये फिरिंज एलेमेंट है पर कभी-कभी non fringe element भी इसमें शामिल है तो सोनिया जी ने कहा है कि जो communal tension है स्वासाम प्रदायक तनाव है अलग-अलग राजियों में एक भै का वातावरन बनाया गया है, एक माहौल बन गया है भै का लोग चिंतित हैं, सब लोग चिंतित हैं लोगों को लेकर, चार मैने हो गये हैं, सुप्रीम कोट ने कहा है, समवैधानिक संस्थाएं सब खतम हो चुकी है आज भी लोग पीडित हैं लाखों लोग विस्थापित हैं और आज ही हमें पढ़ने को मिला है कि अगले पांच दिन के लिए जब हम G20 मना रहे हैं दिल्ली में, पांच दिन के लिए इमफाल घाटी में कर्फ्यू लगाया गया है तो अगर स्थिटी नॉर्मल है, तो पांच दिन के लिए पूरा कर्फ्यू क्यों लगाया गया तो ये नो मुद्दे हैं, सोनिया जी के खत्में, अब आपको बता दें कि यहाँ पर जो संसत की कारिवाही चलेगी वो यहाँ पर 18 सितंबर को यानि कि पहले दिन तो पुरानी पार्लियमेंट यानि पुराने संसत भवन में देखी जाएगी लेकिन जो अगली कारिवाही यहाँ पर चलेगी, वो नई संसत भवन में होती ही नजर आएगी, जो बाकी चार दिन चलेगी, अब ऐसे में इस गंभीर मुद्दो की बात कही जाए तो मणिपूर पर अभी तक कोई संग्यान नहीं लिया गया है, महिलाओं की सुरक्षा की मुद्दे पर कोई संग्यान नहीं लिया गया है, मनिपूर के अलावा यहाँ पर कई ऐसे मुद्दे हैं, जो जनता के हित के लिए चाहिए, लेकिन उन पर कोई संग्यान नहीं लिया जा रहा है, विपक्ष लगतार कह रहा है कि भरी संसत में वो यहां पर आपका बहिशकार तो करेंगे लेकिन जेपीसी जांच की मांग जरूर करेंगी गौताम अडानी का मुद्दा ही उठाते रहेंगे और मणिपूर पर चर्चा करते रहेंगे ऐसा यहां पर विपक्ष पार्टी का कॉंग्रेस पार्टी क कहना है अब इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय बनती है क्या शांति पूर्वक तरीके से संसत की कारेवाही चल पाएगी या संसत की कारेवाही मानसुन सत्र में जिस तरीके से देखा गया था कि बार बार कारेवाही को स्थगित कर दिया गया था यह कारेवाही भी यह पर स्थगित होती भी नजर आएगी क्या है आपकी राए कमिन बॉक्स में जरूर बताए धन्यवाद